नमस्कार सिटी पोस्ट में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ वसीद जारखन के शिक्षा मंतरी जगनात महतो 54 साल की उम्र में इंटर की परिक्षा दे रहे हैं उन्होंने कहा कि पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती महतों के इस कथन के बाद बिहार में राजनितिक हमले होने लगे हैं जेडियू के मुख्य परवक्ता नीरज कुमार ने तेजस्वी यादप को सलाह दिया है कहा है कि वो अपने गटबंधन के सहयोगियों से सीखे की किस तरह से वो 54 वर्ष के उम्र में इंटर की परिक्षा देने जा रहे हैं पहले सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं नीरज कुमार गटबंधन दल को एक दूसरे का सम्मान और सहयोग करना चाहिए राष्ट्रिय जणता दल का सहयोगी जारखन मुक्ति मोर्चा के मानिय सिक्षा मंत्री जगनात महतोजी ने 54 वर्ष की उम्र में इंटर की परिच्छा देने का निरने लिया और मनतब दिया कि सिक्षा का कोई उम्र सीमा नहीं होता है ऐसी इस्थिती में राष्ट्रिय जणता दल जो उनकी सहयोगी पाटी है उसके बिहार में जो सिर्ष नेत्रित्तो है उनको सक्षम माधमिक विद्याले में मानिय मुख्यमद्री नितीश कुमार जी ने माधमिक विद्याले का जाल बिछा दिया जहां मरजी करे सक्षम दिगरी के आधार पर पातरता के आधार पर सक्षम माधमिक विद्याले में नामांकन लेना चाहिए राजनीत में ज्ञान अर्जित करना आवश्यक है इसके लज्जा नहीं बलकि गौरब के साथ माधविक विद्ध्याले में नामंकन कराना चाहिए तो सुना अपने नीरज कुमार को जिनोंने तेजस्वी आदब को सलाह दिया है कि वो अपनी पढ़ाई को जारी रखे मुखमंद्री नितिश कुमार ने बिहार में विद्धालेों का जाल बिछाया है और उस विद्धालेों में जाकर के वो अपना नामंकन कराए और फिर से अपनी पढ़ाई पूरी करें बता दी कि तेजस्वी आदब आठवी पास है अकसर उनके शिक्षा को लेकर के विपक्ष हबलावर रहता है ऐसे में उनकी अकसर फजियत होती रहती है भले वह राजनीती में बहतर काम कर रहे हो और उन्हें लगातार सभलता मिठती रही हो लेकिन विपक्ष उनके इस आरों में सलाह दिया है और कहा है कि वो अपने पढ़ाई को पूरी करें वो आठमी पास है आठमी पास जो है लगातार मुख मंत्री बनने का दावा करता है तो निरेज कुमार जो है MLC है जेडियू के मुख परवक्ता है जो सलाह दे रहे हैं कि जारखन में जिस तरह से जंगनात महतो ने 54 वर्ष की उम्र में इंटर की परिक्षा देने की योजना बनाई है वो परिक्षा देने वाले हैं इसको लेकर के 33 आदब पर को नसीहत दी है और कहा है कि आप भी अपनी पढ़ाई आगे पूरी करें अब बने हमारे साथ अभी के लिए इतना ही धन्यव